हेरे दोस्तो आज हम बात करने जा रहे हैं सौ मूवी के फर्स पार्ट के भारे में उम्मीद करती हूँ आप लोग को इसके एक्स्प्लेशन जरूर पसंद आएगी और पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना वीडियो को शेर करना और पर कमेंस करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों मूवी की स्टार्टिंग में हमें एडम नाम की एक आदमी को दिखाया जाता है जिसकी नींद एक बाट टप में खुलती है तब ही उसके ऊपर रखी हुई चावी बाट टप से बाहर बह जाती है और क्यूंकि चारों तर ही वहाँ पर लाइट जल जाती है जिससे वह दोनों देखते हैं कि उन्हें टॉलेट के रूम में बंद करके रखा गया है और उनके सामने एक आदमी ने साइड करके अपनी जान ले ली है जिसके पास एक छोटा सा टेप रिकॉर्डर भी है इस दौरान हम देखते हैं कि उ हाँ पर कैसे लाए गए थे लेकिन उसे इस बारे में कुछ भी याद नहीं था और क्योंकि किड्नैपर ने उन दोनों को ही जंदा रखा था तो इस बार से लौरंस समझ जाता है कि किड्नैपर उनसे जरूर कुछ नगुस तो चाता है फिर वो देखते हैं कि वहाँ पर एक चाबी और गन की एक गोली भी मिलती है हाला कि वो दोनों ही उस चाबी से अपनी अपनी जंजीरे खोलने की कोशिश करते हैं लेकिन वो इस चीज में पूरी तरह से नाकाम हो जाते हैं इसलिए एडम टेप सुनने के लिए किसी तरह से डेट बॉडी के पास मौजूर टेप लॉरेंस की टेप को प्ले करता है तो लॉरेंस से एडम को मारने के लिए कहा जाता है और इसके लिए उसे छे बजे तक का टाइम दिया जाता है साथी साथ ये भी बताया जाता है कि उनके बीच पड़ी हुई डेट बॉडी के खून में जहर है इस दोरान टेप में किसी ए एलिसन और बेटी डाइना को मार दिया जाएगा फिल लास में उस टेप में बताया जाता है कि यहां से बाहर निकलने का रास्ता दिल में है यह सुनकर जब लॉरेंस आसपस नजर घुमाता है तो उसे टॉयलेट पर दिल बना हुआ दिखाये देता है जिसे एडम चेक करता है तो उसे एक बैल मिलता है जिसके अंदर दो आरियां होती है जिनने निकालने के बाद एडम लॉरेंस की नजर चुपा कर उस बैक को बाट तम में फैक देता है फिर जब वो दोनों जन्जीरों को काटने की कोशिश करते हैं तो वो इस सीज में पूरी तरह से नाकाम हो जात कि आरियां उन्हें जन्जीरों को काटने के लिए नहीं बलकि उनके पैरों को काटने के लिए दी गई है इन सब चीजों को देखकर लॉरेंस एडम को बताता है कि शायद मैं उसे जानता हूँ जिसने हमें किड्नैप किया है जिसके बाद हमें डेटेक्टिव डेविड और उसकी साथ ही स्टेवन को दिखाया जाता है जो एक क्राइम सीन पर पहुसते हैं तो उन्हें वहां पर एक आदमी की डेट बॉड़ी मिलती है जो बहुत ही बुरी तरह से कटीली तारों में फसा हुआ था इस दोरान उन्हें टेप रिकॉर्डर भी मिलता है जिससे पता चलता है कि मरे हुए आदमी का नाम पॉल है और उसने कुछ दिनों पहले ही सुसाइड करने की कोशिश की थी इसी वज़ा से केलर ने उसे पकड़ कर यहां पर कैद कर लिया इसे तरह के कई केसों का इन्वेस्टिकेशन करते करते केस में डिटेक्टिव को क्राइम सीन पर डॉक् भी जानकारी नहीं थी हाला कि वो यह बात नहीं बताता है कि वो पिछली रात कहां पर था इसलिए उसे अरेस्ट कर लिया जाता है फिर जब लॉरेंस का लॉयर उसके पास पहुसता है तो वो उसे बताता है कि पिछली रात वो अपनी गल्फरेंड के साथ था यह जानकर उ उसका लॉयर उसे डिटेक्टिव से सारी बाते सच बताने के लिए कहता है जिससे लॉरेंस को छोड़ दिया जाता है लेकिन छोड़ने से पहले डिटेक्टिव उसे अमांडा नाम की एक लेडी का स्टेटमेंट सुनाते हैं जो कि ड्रक एडिक्ट थी इस दोरान वो अपनी स मास्क पहना कर एक रूम में बंद कर दिया था जिसमें टाइमर लगा उआ दा जिसके ब्लस्ट होते ह ISO मास्क के साथ अमांडा का सर वी ब्लस्ट हो जाता फिर उसे बताया जाता है क्योंमil compose में हैं जो जो की इसवक्र बेहोंश था इसलिए अमांडा ना चाहते हुए भी उस आदमी के पेट को फाड कर चा भी निकाल लेती है इस वज़ा से जिक्सो किलर ने उसे छोड़ दिया था लेकिन अब अमांडा को लगता है कि जिक्सो किलर ने उसकी मदद की है फिर हम प्रेजंट कर सीन देखते हैं जहां पर पता चलता है क एडम और लॉरेंस पर कैमरे से ही नज़र रखी जा रही है और क्योंकि एडम बहुत जादा फ्रस्टेट हो रहा हुता है इसलिए लॉरेंस उसे समझाता है कि तुमें शांत रहना होगा क्योंकि मेरी भी एक फैमली है जिसे मैं बहुत प्यार करता हूँ फिर वो अपना प जब तुम अपनी आखे बंद कर लोगे यानि की कैमरे में अंधिरा होगा लेकिन एडम लॉरेंस से वो फोटो छुपा लेता है जिसके बाद हमें पता चलता है कि लॉरेंस के घर से निकलते ही उसकी फैमली को कैद कर लिया गया था यहां पर हम देखते हैं कि उस किलर को ल पाथ ही स्टीवन के साथ वहां पर च्छापा मार देता है लेकिन जब वो दोनों जिक्सो को रंगे हाथों पकड़ने की कोशिश करते हैं तो वहां पर बंदे हुए एक आदमी के सर के पास लगी और मशीन को ओन कर देता है जो कि उसकी तरफ तीजी से बढ़ने लगती है रिदेकर स्टीवन उस आदमी को अजाद करने की कोशिश करता है तब ही मौगे का फाइदा उठा कर जिक्सो किला डेविट के गले पर चाकु से अटेक करके वहां से भाग जाता है इसलिए स्टीवन उसके पीछे जाता है और उस पर शॉर्ट कन से अटेक करता है जिससे व बाद भी डेविट बच गया था और उसी के वज़े से उसका साथ ही स्टीवन मारा गया था इसलिए वह अभी तक जिस्वोगा पता लगाने की कोशिश कर रहा था जिसके बाद हमें प्रेजन का सीन दिखाया जाता है जहां पर एडम लॉरेंस के पर्स में मिली फोटो को द दो सिगरेट और एक चोटा सा नोट भी मिलता है जिसमें बताया गया था कि ये सिगरेट पूरी तरह से ठीक है और ये तब तक जानलेवा नहीं हो सकती जब तक तुम इसमें वो बलड का जहर नहीं मिलाओगे जो कि एक बहुत ही अच्छा आइडिया था जिससे बिना किसी परेशानी के लॉरेंस एडम को मार सकता था फिर लॉरेंस पुलिस को कॉल करने की कोशिश करता है लेकिन उसे पता चलता है कि उस फोन से सिर्फ कॉल रिसीव की जा सकती है तब ही उसे याद आता है कि जब वो पिछली रात हॉस्पिटल से निकला तो कोई उसकी फोटोज जिसके बाद हम प्रेशन में देखती हैं कि लॉरेंस समझ गया था कि एडम उसे जुट बोल रहा है इसलिए वो उसे सारी बाते सच बताने के लिए कहता है तो एडम उसे वो फोटो दिखाता है जो लॉरेंस के पर से उसे मिली थी एडम उस फोटो को इसलिए चुपा रहा और वापस से जलाने के बाद आडम को वो सिग्रिट देता है जो कि बिल्कुल थीक होती है जिसे पीने के बाद आडम मरने का नाटक करता है लेकिन जिक सो किलर उसे ऑल्थक शौक देने लगता है जिससे Adam उटकर खड़ा हो जाता है और उनका प्लैन चौपट हो जाता है तभी Adam को याद आता है कि वो घर पर पहुचकर रूम में फोटो स्प्रिंट करते करते सो गया और जब उसकी आँख खुली तो उसके घर में लाइट नहीं थी फिर प्रेज़न में लाॉरेंस के पास मौजूद फोन बजने लगता है और जब वो फोन उठाता है तो उसे दूसी तरफ अपनी बेटी डाइना की आवास सुना ही देती है जिसे बात करके लाॉरेंस को ये बात कन्फर्म हो जाती है कि उसकी फैमिली सच में किरनेप हो चुकी है इस दौरान एलिसन लाॉरेंस को आगा भी करती है कि तुम एडम की बातों पर विश्वास मत करना क्योंकि वो तुमें पहले से जानता है ये जानकर वो एडम से पूसता है कि क्या ये बात सच है हालगि पहले तो वो जूट बोलने की कोशिश करता है लेकिन फिर बताता है कि मैं एक प्राइबिट डिटेक्टिव हूँ और मुझे पता है कि तुम अपनी वाइफ को चीट कर रहे थे जिसके बाद वो बाट टम में छुपाए हुए उस बैक को निकालता है जिसमें लौरेंस की बहुत सारी फोटोस थी और उन फोटोस से ये प्रूव हो जाता है कि लौरेंस पिछली रात किसी से मिलने के लिए होटल गया था उन फोटोस को देखकर लौरेंस एडम से पूचता है कि तुम्हें किसने हायर किया था तो वो बताता है कि मुझे तुम पर नज़र रखने के लिए एक बाब नाम की आदमी ने हायर किया था लेकिन जब एडम उस आदमी का हुलिया बताता है तो लॉरेंस समझ जाता है कि वो बॉब नहीं बलकि डिटेक्टिव डेविड है। और क्योंकि उसे अपने पार्टनर के मरने के बाद नौकरी से निकाल दिया गया था इसलिए वो लॉरेंस के पीछे पड़ा हुआ था। इसलिए जब गन लेकर एलिसन और उसकी बेटी के पास पहुचता है और लॉरेंस को कॉल करता है लेकिन इससे पहले कि वो उन्हें मार पाता एलिसन खुद को अजाद करके उसकी गन ले लेती है लेकिन जब एलिसन लॉरेंस से बात करने की कोशिश करती है तो उसका ध्यान भटक जाता है जिसका फायदा उठाकर जैप उस पर अटैक कर देता है जिससे हाता पाई में गन चल जाती है और उसकी आवाज सुनकर डैविड भी वहाँ पर पहुँच जाता है लेकिन जैप उसे घायल करके वहाँ से भागने लगता है हाला कि इस दौरान वह एलिसन को आवाज लगाते हुए कहता है कि मैं लौरेंस को मार दूँगा उसी दौरान लौरेंस को बिजली का बहुत तेज जटका लगता है और वह बेहोश हो जाता है इदर जैप जब जा रहा होता है तो डैविड भी उसका पीछा करने लगता है क्योंकि लौरेंस के पास मौझूद वो उन फिर से बच रहा होता है लेकिन दूर हो जाने की वज़ा से वो उसे नहीं उठा पाता इसलिए वो अपने पैर में शर्ट बांद कर उसे आरी से काटने लगता है फिर हम देखते हैं कि डैविड जिप तक पहुच जाता है लेकिन जिप उसे गन से शूट करके मार देता है जिसके बाद हम फिर से लौरेंस को देखते हैं जो अपना पैर काटने के बाद बॉक्स से निकले हुई गोली लेकर मरे हुए आदमी के पास पहुचता है और उसके हाथों से गन लेकर एडम को शूट कर देता है जिसके बाद वो चिलाता है कि मैंने वैसा ही किया जैसा तुमने कहा था इसलिए अब तुम मेरी फैमली को छोड़ दो हलाकि इस दोरान हम देखते हैं कि लॉरेंस की फैमली अब बिलको सही सलामत थी फिर जैप भी गन लेकर लॉरेंस के पास बहुत जाता है और एडम को चेक करने के बाद कहता है कि तुमने बहुत लेट कर दिया इसलिए मुझे रूल को फॉलो करना ही पड़ेगा लेकिन इससे पहले कि वो लॉरेंस को मार पाता वहाँ पर बेहुश पड़ा एडम उस पर अटेक कर देता है और टॉलेट सीज से उसके सर पर लगातार अटेक करके उसे बहुती बेरहमी से मार देता है फिर हमें पता चलता है कि लॉरेंस ने एडम के कंदे पर गोली मारी थी इसी वज़ा से वो अभी तक जिन्दा है फिर लॉरेंस हैप लेकर आने का वादा करके वहां से जाने लगता है जिसके बाद एडम वहां पर मरे हुए आदमी की बॉडी चेक करता है तो उसे एक टेप मिलता है जिससे पता चलता है कि जिप को भी एक स्लो पॉजन दिया गया था जिसके एंटिडोट के बदले उसे लॉरेंस की फैमिली को मारने के लिए कहा गया था ये सुनकर आडम समझ जाता है कि जिप जिकसो नहीं था बलकि जिकसो कोई और ही है तब ही वहां पर मरा तो वो बाट टब में बह गई इस जोराना में पता चलता है कि उस आदमी का नाम जॉन है और उसके सर में ट्यूमर था जिसका कोई भी इलाज नहीं है हाला कि उसने लॉरेंस से अपना इलाज कराने की पूरी कोशिश की थी लेकिन लॉरेंस ने उसे बताया था कि वो वाला है और उसके पास कोई भी उमीद नहीं बची इन सब चीजों की वज़े से उसने एडम और लॉरेंस को चुना था और क्यूंकि उसके लिए सारी चीजे सिर्फ एक गेम थी जिसमें एडम फेल हो चुका था इसलिए जॉन यानि की जिकसो उसे वहीं पर बंदा हुआ चोड़ कर वहां से चला जाता है और इसी के साथ यह मूवियां खत्म हो जाती है दोस्तों उम्मीद करते हूं आप लोगों को इसके एकस्प्लेशन जरूर पसंद आई होगी और पसंद आई हो तो प्लीज सेनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना वीडियो को करना और वीडियो पर कमेंट्स करना बिलकुल मिमत बूलेगा एंड थैंक्स वर कमिंग इन वाचिंग